गोविंदा के करियर को लेकर आज भी ये सवाल पूछा जाता है कि आखिर ऐसी क्या वज़ा हुई जो उनका डाउन फॉल शुरू हो गया जिस हीरो के आगे सलमान शारुक और अक्षा जैसे लोग नाक रगड़ते थे जिसने अमिता बच्चन के साथ बड़े मिया छोटे मिय करके उनका करियर बचाया था ना जाने कितने डारेक्टर्स को चमकाया था आज उनी गोविंदा को कोई फिल्मों में काम नहीं देता शायद इसके पीछे की कुछ ऐसी बाते हैं जो वक्त वक्त पर सामने आती रहती हैं भले ही टारजन फिल्म आपने देखी हो या नहीं ल उन्होंने अपनी फिल्म से हेमंत को निकलवा दिया था और इसकी वज़ा थी कि गोविंदा हेमंत की बॉडी से इंसिक्योर हो गए थे हेमंत ने आते ही फिल्म रस्ट्री में जंडे गाड़ दिये उनकी बॉडी और माचू लुक के सामने हीरो नहीं टिक पाते थे धरमें हेमंत को फिल्म साइन कराके 21,000 रुपे भी दे दिये गए थे हेमंत ने बताया कि उनकी फिल्म टारजन सफल होने के बाद उन्होंने 107 फिल्म में साइन की थी लेकिन फिर प्रोड्यूसर्स ने इसके बाद उन्हें दरकिनार करना शुरू कर दिया हेमंत ने बताया कि कई लोगों ने मुझे सला दी कि मैं अपनी बॉडी को कम करूं। हलाकि मिथुन और सल्मान खान ने हेमंत का साधिया वरना शायद उनका करियर भेट चड़ गया होता। हेमंत लगातार फिल्मों में काम कर रहे हैं। टारजंच शुरू हुआ उनका करियर आज भी तरक्की की सिर चल रहा है। लेकिन जिस इस्टारडम के हेमंत हगदार थे वो शायद बॉलीवुट के हीरोस की वज़े से उन्हें नहीं मिल सका। वेल आप क्या कहेंगे इस बारे में। अब भी गया हमें कमेंट में दीजे और जाधे ऐसी अपडेट्स के लिए बॉलीवुट पर चरच को सब्सक्राइब कीजेए।